हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। आइए दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं दिल्ली इलेक्शन के बारे में। हम लोग बात करेंगे एग्जिट पोल के बारे में, हम लोग बात करेंगे यहाँ पर किस पार्टी को कितना फ़ायदा हो सकता है, हम लोग बात करेंगे यहाँ पर बीजेपी की सिचुएशन क्या है, बीजेपी का कंडीशन क्या है और बीजेपी क्या करने वाली है दिल्ली चुनाव के अंदर। हम लोग ये भी देखेंगे कि किसकी जीत हो रही है, जनता किसे पसंद कर रही है, परसेंटेज में भी और सीट्स में भी। इन सारी चीज़ों को इस वीडियो के अंदर हम लोग बातें करेंगे। जो नए हैं वो बराए मेहरबानी उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले परसेंटेज की बात करते हैं। अगर बीजेपी की बात करें थोड़ा सा, तो बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने और बीजेपी के जो हेड है, अध्यक्ष है अमित शाह ने, उन्होंने ये भी कहा है कि जितने भी बीजेपी के सीएम है, जितने भी बीजेपी के बड़े-बड़े लीडर है, जितने भी बीजेपी के एमपीज़ है, वो सारे के सारे लोग दिल्ली के अंदर आ रहे हैं दिल्ली चुनाव के लिए और वो सारे के सारे लोग मेहनत करेंगे दिल्ली चुनाव को जीतने के लिए। उन्होंने स्टेटमेंट में कहा, ये भी कहा कि ज़्यादा से ज़्यादा जो सीएम है जिस जिस स्टेट का बीजेपी के, उन सीएम को भी इन्वाइट किया जा रहा है दिल्ली के अंदर, ताकि दिल्ली के जनता के अंदर बीजेपी के लिए और कमल फूल के लिए जो थोड़ा सा है वो उसको अट्रैक्ट कर सके, उसको कन्विंस कर सकें, ताकि लोग इनको सपोर्ट करें। आइए परसेंटेज की बात करते हैं दोस्तों। परसेंटेज की अगर बात करें तो दिल्ली की जनता 31% पसंद कर रही है और 31% ये बताया जा रहा है कि दिल्ली की जनता बीजेपी को सपोर्ट करेंगी। परसेंटेज की मैं बात कर रहा हूँ पहले। आगे चलते हैं, अगर बात करते हैं आपकी तो इक्यावन परसेंटेज की बात करते हैं तो और ये कहा जा रहा है कि इक्यावन परसेंट जनता ऐसे हैं जो कि केजरीवाल को पसंद कर रहे हैं, केजरीवाल को देखना चाहते हैं, केजरीवाल के काम को वापस से उसी तरीके से करवाना चाहते हैं। अगर मैं कांग्रेस की बात करूं तो कांग्रेस का सिर्फ पाँच परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि सिर्फ कांग्रेस को देखना चाहते हैं और इनके अलावा जो अदर्स में आते हैं वो मात्र दो परसेंट ऐसे हैं जो कि सिर्फ अदर्स में आते हैं। तो इस तरह से कुल मिलाकर ये परसेंटेज का डाटा हुआ, परसेंटेज का आंकड़ा हुआ। लेकिन लेकिन बीजेपी चाहती है कि कांग्रेस ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज में लोग ज़्यादा से ज़्यादा कांग्रेस को पसंद करें, क्योंकि यहाँ पर एक पॉलिटिक्स है कि अगर जितने ज़्यादा, क्योंकि वोटर्स जो है कांग्रेस को ज़्यादातर मुस्लिम वोटर्स है और केजरीवाल के भी वोटर्स जो है वो मुस्लिम भी, वो दोनों वोटर्स हैं। तो ये चाहते हैं बीजेपी कि अगर मुस्लिम वोटर वापस से कांग्रेस को पसंद करने लग जाएँ, वापस से कन्विंस कर लें कांग्रेस मुस्लिम वोटर्स को, तो फिर फ़ायदा जो है वो कहीं ना कहीं बीजेपी को होने जा रहा है। तो बीजेपी चाहती है कि कांग्रेस ज़्यादा से ज़्यादा वोट लाए, ताकि ज़्यादा वोट अगर कांग्रेस लाएगी तो बीजेपी का फ़ायदा होगा, बीजेपी उतनी ही ज़्यादा जीतने के चांसेस होंगे। लेकिन मैं एक बार फिर से कहता हूँ वहाँ के दिल्ली के लोगों से कि आप उन्हीं को सपोर्ट कीजिए जो आपके लिए बेहतर हो, सोच समझ के सपोर्ट करें, ना कि किसी बहकावे में। आइए हम लोग सीट्स की बात करते हैं। उस परसेंटेज को अगर हम लोग इसके अंदर सीट्स में कन्वर्ट करें तो आपके खाते में जो है वो साठ से बासठ सीट जो है वो केजरीवाल के खाते में जा रही है। और लोग भी, और चाहे अभी तक की बात बता, अभी तक जो रुझान है, हो सकता है कि आगे इलेक्शन के टाइम कुछ और हो जाए, हो सकता है कि कुछ कुछ भी हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल जो अभी रुझान है, जो जनता के अकॉर्डिंग है, वो ये है कि 60 से 62 सीट जो है वो आपके के खाते में जा रही है और केजरीवाल इतनी सीटों को आसानी से यहाँ पर ला पा रहे हैं, वो अपने काम की बुनियाद पर और वहाँ के लोगों के दिलों में जो अपनी मोहब्बत डाले हैं उसकी बेसिस पर। अगर बात करते हैं मोदी जी की, तो सात आठ से दस सीटों पर यह कहा जा रहा है कि फ़िलहाल पकड़ है, क्योंकि अभी भी इनकी, इनके चाहने वाले हैं वहाँ पर दिल्ली के अंदर। और ये फ़िलहाल जो है शाहीन बाग शाहीन बाग शाहीन बाग पर ही पॉलिटिक्स खेल रहे हैं। इनका मुद्दा जो है सिर्फ शाहीन बाग ही है और इनका मुद्दा कहीं ना कहीं एक सी ए एन आर सी वगैरह भी है, और लेकिन ज़्यादातर जो है वो पाकिस्तान और शाहीन बाग ही है। चाहे वो ट्विटर हैंडल की बात करो, किसी हर चीज़ हर जगह पर इस तरह से ये अपना प्रचार कर रहे हैं कि इतना ज़ोर से बटन दबाना कि शाहीन बाग को, शाहीन बाग में इनका आवाज़ पता चले, इस तरह से गल, मतलब बेबुनियाद और फालतू किस्म का प्रचार इन्होंने शुरू कर दिया है। तो कुल मिलाकर इनका जो मुद्दा है कुछ नहीं है, सिर्फ शाहीन बाग और पाकिस्तान है और यहाँ के मुसलमान हैं और कुछ नहीं इनके पास मुद्दा। हालांकि मुद्दा और भी है, आप एम्प्लॉय अनएम्प्लॉय पे भी जा सकते हो, एजुकेशन सेक्टर में भी जा सकते हो, बेरोज़गारी पे जा सकते हो, इकोनॉमी पे जा सकते हो, तो इस तरह से आप हेल्थ पे जा सकते हो, मेडिकल सेक्टर में जा सकते हो। तो आप मुद्दा तो बहुत सारे हैं, लेकिन फ़िलहाल ये लोग शाहीन बाग पकड़े हुए हैं और कांग्रेस भी कहीं ना कहीं एनआरसी और सीए को इस तरह से पकड़ी हुई है ताकि लोगों में थोड़ा ज़्यादा ही वो मोहब्बत बटे। और कांग्रेस कह रही है कि केजरीवाल क्यों नहीं कुछ कर रहे हैं, केजरीवाल को करना चाहिए, ऐसा वैसा ये वो चाह रहे हैं कि दिल्ली की जनता इनको सपोर्ट करे, लेकिन फ़िलहाल जो है वो कांग्रेस के खाते में यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो ही दिखाई दे रही है। बड़ी मुश्किल से एक आध सीट जीत सकती है, वो भी अगर बहुत कुछ मुसलमानों ने चाहा तो, नहीं तो ज़्यादातर इनको कुछ ज़्यादा सपोर्ट मिल नहीं रहा है। बहुत कम परसेंटेज में लोग इनको पसंद कर रहे हैं, बाकी इनको कोई पसंद नहीं कर रहा, करना भी नहीं चाहिए। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कुल मिलाकर अगर मुस्लिम वोटर्स की बात करूँ तो वो ज़्यादातर केजरीवाल को ही पसंद कर रहे हैं। और अगर ओवैसी का ना लड़ने का एक फ़ैसला भी बिल्कुल सही है और वो फेवर में है केजरीवाल के, और केजरीवाल को फ़ायदा होगा कहीं ना कहीं, क्योंकि अगर ओवैसी यहाँ से टिकट लेते, अपना कैंडिडेट उतारते, चाहे चार से पाँच सीट पर ही उतारते, तो उनको सपोर्ट कर बहुत सारे लोग करने वाले थे और मुस्लिम वोट्स बढ़ते, फिर हो सकता तो उनको प्रॉब्लम्स होती। लेकिन फ़िलहाल अगर उनका ना लड़ना, लड़ने का जो डिसीजन है वो उनके लिए फ़ायदे में है। आप क्या कहते हैं, दिल्ली में किसकी सरकार बनेगी? एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया, जय हिंद।